ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਕਿਸਾਨ ਹਰਿਆਣਾ ਬਾਰਡਰਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਡਟੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਸਕੇਐਮ ਦੀ ਅਹਿਮ ਬੈਠਕ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। RakeshTikait ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨੇ। ਟਿਕੈਤ ਸਾਹਿਬ, ਅ, ਹਰਿਆਣਾ ਬਾਰਡਰਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਜਿਹੜੇ ਕਿਸਾਨ ਡਟੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਗੂਆਂ ਨੇ ਕਹਿਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਸਾਰੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਕਿਸਾਨ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਸਾਡੇ ਇਸ ਸੰਘਰਸ਼ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਬਣਨ, ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਖੜਨ, ਸਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਥ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ।
नहीं नहीं, हम तो सब साथ ही हैं, किसानों के साथ में हैं हम सब लोग, और पूरे देश में मूवमेंट चला हुआ है। भाई सब लोग ये नहीं कि सब लोग यहीं आएंगे बॉर्डर पे, दिल्ली जा रहे हैं तो दिल्ली सब लोग से नज़दीक है। अब अपने बॉर्डर से अगर दिल्ली की सबकी इकट्ठी कॉल है तो सब लोग इकट्ठा चले। ये
लेकिन टिकैत साहब, अ, आपको नहीं लगता जिस ढंग से पुलिस का एक्शन हरियाणा बॉर्डरों के ऊपर किसान के ऊपर किया जा रहा है,
देखो गलत है जिस तरह से हरियाणा पुलिस किसानों को दबा रही है, उनको तोड़-फोड़ कर रही है, मारपीट कर रही है, वो पूरा गलत है और इसका पूरा मैसेज देश भर में है। उसी के विरोध में सब जगह प्रदर्शन हो रहे हैं। कल भी पूरे देश भर में डीएम के यहाँ प्रदर्शन हुए। हाँ,
लेकिन आपको नहीं लगता कि अगर इन किसानों के साथ खड़े होके इस प्रदर्शन का हिस्सा बना जाए तो ये प्रदर्शन और मजबूत होता नजर आएगा, पैरेलल आंदोलन चलाने की बजाय इसी आंदोलन का हिस्सा बना जाए?
नहीं, इसी का आंदोलन का तो हिस्सा है भाई। पूरे देश में आंदोलन हो रहे हैं तो उसी का हिस्सा है। ये नहीं कि वहां से लोग सब यहाँ आएगा, पूरा देश यहाँ पर आएगा, फिर यहाँ से दिल्ली जाए। अब अपने तरीके से देश में आंदोलन चल रहे हैं। एसकेएम जो दूसरे किसान संगठन है, जिस कमेटी ने ये मूवमेंट शुरू करा है, वे कमेटियां आपस में बैठ के तय करें कि कहाँ कहाँ मोर्चों पे किन किन को जाना है। दिल्ली में जब पहले गए तो पूरा देश का किसान इकट्ठा था, अब अलग-अलग क्यों हो रहे हैं? इकट्ठा होना चाहिए।
क्या कारण मानते हैं? SKM political, SKM non political, इस तरह के स्लोगन बनते नजर आए।
बहुत आएंगे, ये भारत सरकार सबको तोड़ने का काम करेगी। जैसे पॉलिटिकल पार्टी को तोड़ा है, ऐसे ही किसान संगठनों को भी तोड़ेगी। नए एसकेएम बनेंगे और बनेंगे और किसान संगठन आएंगे। कुछ और किसान संगठन आपके चंडीगढ़ में बैठेंगे आन के, वो एसवाईएल का मुद्दा उठाएंगे और जिस दिन वो मुद्दा उठाएगा हरियाणा और पंजाब अलग-अलग बटेगा, फिर आएगा एक, एक दरार और आएगी। अभी हाँ,
तो आप इस मीटिंग में क्या एजेंडा लेकर जाने वाले हैं?
अभी तो यहाँ देखेंगे सब।
क्या चाहते हैं कि सभी एकजुट हो जाएं?
हम, हमने, हम ये चाहते हैं कि चंडीगढ़ में मीटिंग हुई, पंजाब की जत्थेबंदी सब एक हो, देश की जत्थेबंदी किसानों की एक हो। जो लोग दिल्ली से बॉर्डर से वापसी आए थे तीन साल पहले, वो सब जत्थेबंदी इकट्ठी होके और लड़ाई का हिस्सा बने।
क्या यहाँ से आपकी जत्थेबंदी हरियाणा बॉर्डरों पे किसान को समर्थन देने जाएगी?
अब जो भी, जो भी हमारा तो समर्थन ही है, कौन मना कर रहा है कि समर्थन नहीं है? हम कोई किसान से अलग हैं, हम देश के किसानों के साथ में हैं और जो यहाँ मूवमेंट चल रहा है हम उन किसानों के साथ में हैं।
ठीक है सर, central government कह रही है कि मीटिंगों के माध्यम से मसले का हल निकल सकता है। वो एक फॉर्मूला भी लेके आए कि हम इन फसलों के ऊपर एमएसपी दे देते हैं, आप बाकी कानून की बात जो है वो नई सरकार के समय कर लेना।
आप ये कहाँ कहा उन्होंने, ये कहाँ कहा कि नई सरकार के समय करो, दो लिखित में उनसे और करो सबसे बातचीत।
क्या उसके लिए फिर तैयार हो जाएंगे?
भाई आप बातचीत तो करो ना, ये फार्मूला दिया कहाँ उन्होंने?
प्रधानमंत्री जैसे पहले कहेंगे भाई नई सरकार आएगी वो करेगी, आप दोनों कुछ ना कुछ तो बताना पड़ेगा ना। आप बताओ आप।
अब जो फॉर्मूला उन्होंने दिया है, आप क्या उससे सहमत हैं?
देखो, उससे तो सहमत नहीं होंगे। आप एमएसपी गारंटी कानून पर बात करो, उन्होंने पाँच साल के कॉन्ट्रैक्ट की बात करी है। एमएसपी गारंटी कानून पर बात करो ना, उसमें क्यों उलझाते हो देश को?
ਬਿਲਕੁਲ, ਅ, ਵੇਖੋ ਸਿੱਧੇ ਤੌਰ ਤੇ RakeshTikait ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਐਸਕੇਐਮ ਦੀ ਮੀਟਿੰਗ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਬਣਨ ਲਈ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਸਪਸ਼ਟ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਅੱਜ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠੇ ਹੋਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਐਸਕੇਐਮ ਦੀ ਮੀਟਿੰਗ ਜਾਰੀ ਹੈ, ਵੇਖਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਰਹੇਗੀ ਕਿ ਇਸ ਮੀਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜੇ-ਕਿਹੜੇ ਏਜੰਡਿਆਂ ਤੇ ਚਰਚਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਔਰ ਕਿਸ ਢੰਗ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਹਰਿਆਣਾ ਬਾਰਡਰਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਕਿਸਾਨ ਡਟੇ ਹੋਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਹਿਯੋਗ ਐਸਕੇਐਮ ਕਰਦੀ ਹੋਈ ਨਜ਼ਰ ਆਊਗੀ। ਕੈਮਰਾ ਪਰਸਨ ਆਨੰਦ ਦੇ ਨਾਲ ਵਿਨੀਤ ਕਪੂਰ, DainikSavera TV, ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ।